सो हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका दोस्त Sachin Sharma. All exam place पर आप सभी दोस्तों का बहुत स्वागत करता हूं। daily current affairs की हमारी सीरीज में आज हम 12 सितंबर 2020 के सभी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे। ये questions bank, SSC, railway, NTPC, railway group D exam, jail प्रहरी, व्यापम, स्टेट पीएससी जैसे एग्जाम्स में आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आपको बता देना चाहता हूँ, allexamplace आपके लिए लाया है mp police का कोर्स। आप जैसे बहुत से छात्र हमारा ये कोर्स ज्वाइन कर चुके हैं। आप भी मात्र 1000 रुपये की फीस देकर mp police का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी तैयारी को और भी बेहतर बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो के एंड में मैं आपसे current affairs का एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना आज का लेसन। हमारा आज का पहला प्रश्न है कि क्रिसिल ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है। दोस्तों रिसेंटली क्रिसिल ने वित्त वर्ष यानी फाइनेंशियल ईयर 2021 में भारत की जीडीपी दर जो है ये -9% रहने का अनुमान जताया है। क्रिसिल ने जो है कोविड-19 महामारी और सरकार के पास पर्याप्त वित्तीय सहायता की कमी को कारण बताया है और इसी के चलते जो है इसको माइनस में जीडीपी आंकी है। इसके अलावा क्रिसिल ने वित्त वर्ष 2022 के लिए भारत की जीडीपी को 10% की दर से बढ़ने का अनुमान भी लगाया हुआ है। दोस्तों ना केवल भारत बल्कि विश्व के लगभग लगभग सभी विकसित और विकासशील देश जो हैं, इन देशों की अर्थव्यवस्था जो है ये चरमराई हुई है। कोविड-19 महामारी की वजह से व्यापार वाणिज्य में उत्पन्न हुई जो अनिश्चितताएं हैं, इनके चलते जो है पूरी दुनिया जो है इस दौर से गुजर रही है। हालांकि आने वाले समय में निश्चित ही सब कुछ सही होने वाला है। तो लौटते हैं प्रश्न पर। प्रश्न में पूछा है क्रिसिल ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है, तो ये लगाया है ए 9%। अगला प्रश्न है हमारा, कर्नाटक के हुबली रेलवे स्टेशन का परिवर्तित नाम क्या होगा। दोस्तों रिसेंटली कर्नाटक के हुबली रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है। अब जो है ये श्री सिद्धारूढ़ स्वामी रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाएगा। दरअसल कर्नाटक के हुबलियों जो समुदाय है यहाँ का, इनके द्वारा कई वर्षों से इस स्टेशन का नाम परिवर्तन करने की मांग उठ रही थी और हुबली रेलवे स्टेशन दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय भी है। आपके लिए क्वेश्चन है, आपको बताना है टोटल कितने रेलवे मुख्यालय हैं हमारे देश में। इस स्टेशन के नाम में जो है दूसरी बार परिवर्तन किया गया है दोस्तों। इसके पहले 2015 में हुबली से हुब्बली कर दिया गया था और इसका नाम बदलकर जो है अब श्री सिद्धरूढ़ स्वामी जी कर दिया गया है। श्री सिद्धरूढ़ स्वामी जी की बात करें तो ये एक महान भारतीय हिंदू संत थे और ये एक दार्शनिक भी थे। लौटते हैं प्रश्न पर। प्रश्न में पूछा है कर्नाटक के हुबली रेलवे स्टेशन का परिवर्तित नाम क्या होगा, तो ये होगा सिद्धरूढ़ स्वामी जी रेलवे स्टेशन। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में औपचारिक रूप से कितने राफेल विमानों को वायुसेना में शामिल कर लिया गया है। दोस्तों रिसेंटली हमारी इंडियन एयरफोर्स ने अंबाला के वायुसेना स्टेशन पर 5 राफेल विमानों को औपचारिक रूप से भारतीय सेना में शामिल कर लिया है। अब ये राफेल एयरक्राफ्ट अंबाला वायुसेना स्टेशन के 17 स्क्वाड्रन, जिसका नाम है गोल्डन एरोज, इसका जो है अब ये हिस्सा होंगे। दोस्तों आपको याद होगा कि 5 राफेल एयरक्राफ्ट फ्रांस से जुलाई 2020 में भारत आए थे। ये विमान लगभग 7000 किलोमीटर की यात्रा कर अंबाला एयरबेस पहुंचे थे, जिसमें से 2 एयरक्राफ्ट जो हैं ये 2 सीट वाले हैं और 3 एयरक्राफ्ट जो हैं ये 1 सीट वाले हैं। ये विमान भारत पहुंचे तो गए थे, लेकिन अभी तक ये सेना में शामिल नहीं किए गए थे। अब जो है औपचारिक रूप से इन विमानों को भारतीय वायुसेना में शामिल होने की स्वीकृति मिल गई है और इसी वजह से ये राफेल फाइटर जेट जो हैं ये फिर से चर्चा का विषय बने हुए हैं। तो प्रश्न पर लौटते हैं। प्रश्न में पूछा है कि कितने राफेल लड़ाकू विमानों को जो है रिसेंटली जो है वायुसेना में शामिल कर लिया गया है औपचारिक रूप से, तो ये किया गया है बी 5। अगला प्रश्न है हमारा, पूनम खत्री का संबंध किस खेल प्रतियोगिता से है? दोस्तों पुलिस अधिकारी पूनम खत्री जी का संबंध वुशु से है। हाल ही में इनके रजत पदक को स्वर्ण पदक में तब्दील कर दिया गया है। अब ऐसा क्यों हुआ है? तो दरअसल दोस्तों पिछले साल चीन के संघाई में विश्व वुशु चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था और इस प्रतियोगिता में पूनम खत्री जी ने रजत पदक हासिल किया था। इनकी जो प्रतिद्वंदी थी ईरान की मरियम, इन्होंने पूनम खत्री को हराकर स्वर्ण पदक अपने नाम किया था। अभी बीते दिनों हुआ यह है कि मरियम जो है ये डोप टेस्ट में पॉजिटिव पाई गई हैं और नियमानुसार अब ये स्वर्ण पदक जो है दूसरे पायदान वाले खिलाड़ी को ट्रांसफर कर दिया जाएगा और इसी के चलते पूनम खत्री जी जो हैं इनके रजत पदक सिल्वर मेडल को जो है गोल्ड मेडल में बदल दिया गया है। तो हमारा जो प्रश्न 4 है कि पूनम खत्री का संबंध किस खेल प्रतियोगिता से है, तो इनका संबंध है बी वुशु से। अगला प्रश्न है हमारा, ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020 में भारत किस स्थान पर रहा? दोस्तों रिसेंटली कनाडा की एक संस्था जो है इसके द्वारा ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स जारी किया गया है। इस सूचकांक में भारत 26 स्थान नीचे खिसक कर 105वें स्थान पर आ गया है। दोस्तों पिछले साल हम जो हैं इस सूचकांक में 79th position पर थे, 79वें स्थान पर थे। इस इंडेक्स में पहले और दूसरे स्थान पर हांगकांग और सिंगापुर रहे हैं। पड़ोसी देश चीन की बात करें तो इसमें जो है इस इंडेक्स में चीन 124वें स्थान पर रहा है। दोस्तों दुनिया भर में कारोबार के वातावरण को लेकर ये संस्था ये रिपोर्ट बनाती है। इस रिपोर्ट में पिछले एक साल की जो जुडिशियल प्रणाली है या जो जुडिशियल सिस्टम है किसी भी देश का, न्यायिक प्रणाली हो गई, संपत्ति का अधिकार हो गया, वैश्विक स्तर पर व्यापार की स्वतंत्रता हो गई, इन सारे जो मेजरमेंट होते हैं इनका एनालिसिस किया जाता है और फिर ये रिपोर्ट जो है पब्लिश की जाती है। तो इस रिपोर्ट में पूछा है कि भारत जो है इस इंडेक्स में किस स्थान पर रहा है, तो भारत दोस्तों इस वर्ष रहा है 105वें स्थान पर। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में प्लेयर्स पॉट का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? दोस्तों recently sport gaming platform Players Pot ने स्मृति मंधाना और भुवनेश्वर कुमार को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ये एक फैंटेसी स्पोर्टिंग प्लेटफॉर्म एप्लीकेशन है। जैसे कि आप ड्रीम 11 के बारे में जानते होंगे और भी कुछ बहुत सारी इसके जैसी एप्लीकेशन है, तो उसी के जैसी ये एक फैंटेसी गेमिंग एप्लीकेशन है। भुवनेश्वर कुमार और स्मृति मंधाना को भी आप जानते हैं, ये दोनों ही क्रिकेटर हैं और दोनों ही भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो जो हमारा प्रश्न है कि हाल ही में प्लेयर्स पॉट का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है, तो सी उपरोक्त दोनों को बनाया गया है। लास्ट वीडियो में दोस्तों मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था एक, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कारों से किसे सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों सर डेविड एटनबरो जो हैं इनको वर्ष 2019 के लिए प्रतिष्ठित इंदिरा गांधी शांति पुरस्कारों से सम्मानित किया गया था। डॉक्टर डेविड एटनबरो की बात करें दोस्तों तो ये इंग्लिश ब्रॉडकास्टर हैं और हिस्टोरियन भी हैं। ये BBC natural history unit लिखने के लिए जो हैं लोगों में लोकप्रिय हैं। तो हमारा जो प्रश्न था कल का कि इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था या किया गया है, तो ये किया गया है ए सर डेविड एटनबरो को। आज के लिए आपका प्रश्न है कि भारत की दूसरी किसान रेल जो है ये किन दो शहरों के मध्य चलाई जा रही है? तो आपको इस प्रश्न का उत्तर जो है कमेंट बॉक्स में देना है। यहीं पर समाप्त होता है हमारा आज का लेसन। उम्मीद करता हूं आपको हमारी current affairs की ये सीरीज काफ़ी पसंद आ रही होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और जिन छात्रों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है उन सभी छात्रों का मैं हृदय से धन्यवाद करता हूं। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो लिंक आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपसे मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat and thanks for watching this video.